मॉर्निंग बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य में आपका पार्ट दस झांसी की रानी पढ़ेंगे, है ना? पार्ट टू में आपका आ, आगे पहले पार्ट में आपको मैंने ये बताया था कि झांसी रा, की रानी का का दोस्त कौन थे, उसके खेल क्या क्या थे, ये सब चीज़ें मैंने आपको बताई थी। और उनका विवाह किससे हुआ था? झांसी के राजा बाल गंगाधर से हुआ था, राव से हुआ था। लेकिन क्या हुआ, कुछ ही समय के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी, है ना? और उसी से आगे की ये कविता है आपकी, कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना दुदुन पंत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। हुआ यज्ञ आरंभ उन्हें तो सोई ज्योति जगानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो क्या कहा उन्होंने? कहा कि अंग्रेज अंग्रेजों के शासन के समय में जहाँ एक और गरीब क्या था, बहुत कठिनाइयों और मुसीबत के दिन काट रहा था, है ना, बिता रहा था, वहीं दूसरी ओर महलों की जो इज्जत थी वो धूल में मिल रही थी। वीर सैनिक जो के अंग्रेज जो वीर जो सैनिक थे हम लोगों के, है ना, उनके मन में भले ही उनके जो कमज़ोर हो गया हो, है ना, उनका साहस कमज़ोर पड़ गया हो, पर उनके मन में अपने पूर्वजों के के प्रति गर्व फूट फूट कर भरा था, मतलब कूट कूट के भरा हुआ था, है ना। नाना दुदुन पंत और पेशवा अंग्रेज़ों के विरुद्ध युद्ध करने के लिए आवश्यक सामान मतलब हथियार जुटा रहे थे, है ना। तो उन्होंने क्या, उनकी जो बहन इधर क्या थी, छबीली जो थी, कौन थी, रानी लक्ष्मीबाई, है ना। तो वो क्या कर रही थी रानी लक्ष्मीबाई, अपने महल में जितनी भी स्त्रियां थी, है ना, उनको देवी दुर्गा के रणचंडी का रूप जागृत कर रही थी, मतलब उन्हें युद्ध के लिए प्रशिक्षण देकर उन्हें भी सेना में शामिल कर रही थी, है ना। देवी दुर्गा के आह्वान के लिए यज्ञ शुरू हुआ, पर यज्ञ में तो बहाना था, उन्हें तो अपनी खोई हुई स्वतंत्रता को पुनः याद दिलाने की ज्योति जगानी थी। यह कहानी हमने किसके मुँह से सुनी थी? बुंदेलखंड के हर बोलों के मुँह से सुनी थी कि झांसी की रानी रानी अंग्रेजों के खिलाफ मर्दों के समान युद्ध में लड़ी थी। महलों ने दी आग, झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरम से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटे छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी, जबलपुर कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। फिर क्या हुआ, अंग्रेजों ने क्या थे से अपनी आज़ादी को छीनने की बात कर लेकर महलों में आग की तरह फैल रही थी। मतलब सबको लगा कि अब हम क्या है, अब तो हम आज़ादी के लिए लड़ना के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो समाज के जो अन्य वर्ग थे वे भी अंग्रेजों के प्रति गुस्सा से भरे हुए थे। मतलब महलों में तो था, लेकिन जो छोटे लोग थे, झोपड़ी वाले, उन लोगों में भी क्या थी, अपने देश को आज़ादी पाने के लिए गुस्से से भरे थे। आज फिर आज़ादी प्राप्त करने का यह जोश और जुनून उनके हृदय से निकल रहा था। झांसी और दिल्ली जाग चुकी थी तो लखनऊ में भी यह जोश आग की लपटों के समान फैल रहा था, है ना। मेरठ, पटना, कानपुर में भी आज़ादी प्राप्त करने की बात सबके सबके दिलों में थी। फिर आपका जबलपुर और कोल्हापुर के लोगों में भी यही बात भरनी थी, है ना, अर्थात उनको प्रेरित करना था। यह कहानी हमने किससे सुनी थी? बुंदेले हर बोलो के मुँह से सुनी थी कि खूब लड़ी मर्दानी, मतलब जो झांसी की रानी थी वो युद्ध के मैदान में मर्दों के समान लड़ी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीर आए काम, नाना धुधुन पंत, तांत्या, चतुर अजीमुल्ला सन्नाम, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, सैनिक अभिराम। भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम, लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, है ना। फिर क्या कहा, आज़ादी के इस महायज्ञ में और भी कई वीर वीरों ने अपनी कुर्बानी दी थी। इनमें जो आपके नाम बोले उन्होंने कौन कौन से थे? नाना धुधुन पंत, तांत्या, अजी अजीमुल्ला, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह जैसे वीर सैनिक भी शामिल थे। भारत की स्वतंत्रता के इतिहास रूपी आकाश में इनका नाम सूरज की सूरज चाँद की तरह कैसा रहेगा, चमकता अमर रहेगा या अमर रहेगा, है ना। उनकी इस कुर्बानी और त्याग और बलिदान को अंग्रेज जुर्म अर्थात अपराध कहते हैं, है ना। उनको लगता था कि ये क्या करें, हमारे विरुद्ध लड़ रहे थे, तो उन्हें लगता था कि ये अपराध है। लेकिन यह कहानी हमने किसके मुँह से सुनी थी? बुंदेलखंड के लोगों के मुँह से सुनी थी कि झांसी की जो रानी थी अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध के मैदान में वीर पुरुषों के समान लड़ी थी। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहाँ खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वॉकर आ पहुँचा आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ द्वंद्व आसमानों में। जख्मी होकर वॉकर भागा उसे अजब हैरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, है ना। फिर क्या कहा उन्होंने कि इनकी गाथा कविता जो कवित्री है सुभद्रा कुमारी चौहान जी कहती हैं कि भारत के इन राज्यों की बात तो हम छोड़ देते हैं, है ना, जिन्हें अंग्रेजों के सामने घुटने टेक दिए थे। आओ हम झांसी के मैदान में चलते हैं, जहाँ पर क्या करा, रानी लक्ष्मीबाई मर्दों मर्दों में भी मर्द बनी थी, मतलब मर्दों के से भी महान बनकर खड़ी थी, है ना। और जब वहाँ पे लड़ रही थी तो क्या हुआ, तो वहाँ पे कौन आया, मर्दों से बढ़कर योद्धा के रूप में काम कर रही थी। जब जवान ने साथ लेकर कौन आ पहुँचा वहाँ पर? लेफ्टिनेंट वॉकर आया। तो रानी ने उसे युद्ध करने को, करने के लिए अपनी तलवार को खींच ली, है ना? उसके बाद दो आसमान योद्धाओं के बीच युद्ध हुआ मतलब भयंकर युद्ध हुआ। लेफ्टिनेंट वॉकर फिर घायल हो गया। रानी लक्ष्मीबाई ने क्या करा? वॉकर को घायल कर दिया, है ना? और वो वहाँ से भाग गया। वह हैरान था कि रानी ने उसकी, उसको परास्त कर दिया मतलब कि स्त्री ने उसको परास्त कर दिया। उसे यकीन नहीं था कि भारत की स्त्री इतना बहादुर हो सकती है। रानी की वीरता की यह कहानी हमने किससे सुनी थी? बुंदेलखंड के लोगों के मुँह से सुनी थी कि युद्ध के मैदान में रानी लक्ष्मीबाई वीर पुरुषों के समान लड़ी थी। रानी बड़ी कल्पी आई, काल्पी आई, कर सौ मील निरंतर पार, घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिदार। यमुना तट पर अंग्रेज़ों ने फिर खाई रानी से हार। रानी, सॉरी, विजय रानी आगे चल दी, किया ग्वालियर पर अधिकार। अंग्रेज़ों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी, बुंदेले हर भोलों के, सॉरी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, है ना। रानी क्या हुआ, आगे बढ़ती गई, बढ़ती जा रही थी और सौ मील का रास्ता पार कर, है ना, कालपी आ पहुँची और उसका घोड़ा थक कर धरती पर गिर गया और वो उसी वक्त वहाँ पर मर गया बेचारा। उधर यमुना के तट पर युद्ध के, युद्ध में अंग्रेज रानी के हाथों पराजित हो गए। रानी विजय होकर आगे बढ़ी और ग्वालियर पर भी उन्होंने अपनी जीत हासिल कर ली, है ना। ग्वालियर का राजा सिंधिया अंग्रेज़ों का मित्र था, उसने रानी से डरकर अपनी राजधानी को ही छोड़कर वो भाग गया, है ना। ये कहानी हमने किससे सुनी थी? बुंदेलखंड के लोगों के मुँह से सुनी थी कि जो रानी लक्ष्मीबाई थी वीर पुरुषों के समान युद्ध के मैदान में लड़ी थी। विजय मिली पर अंग्रेज़ों की फिर सेना घिर आई थी। अब के जनरल स्मिथ सन्मुख था, उसके मुँह की खाई थी। काना और मंदरा सखिया रानी के संग आई थी। युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी, है ना। फिर उन्होंने क्या कहा कि क्या हुआ कि रानी लक्ष्मीबाई जीत हासिल हुई और हुई तो दोबारा अंग्रेज़ों की सेना रानी को घेरती हुई आ पहुँची। इस बार सामने से आ रही टुकड़ी का नेतृत्व कौन कर रहा था? जनरल स्मिथ कर रहा था। वह एक बार रानी से हार चुका था। उधर रानी के साथ उसकी दो सहेलियाँ काना और मंदरा भी आई थी और उनके उन दोनों ने लड़ाई के मैदान में भारी मारकाट मचा दी थी। पर दूसरी ओर से हीरोज अपनी सेना के साथ आ पहुँचा। हाय रानी लक्ष्मीबाई और और है ना, रानी रानी लक्ष्मीबाई और हीरोज के बीच घिराई। हमने ये कहानी किसके मुँह से सुनी थी? बुंदेलखंड के लोगों के मुँह से सुनी थी कि रानी लक्ष्मीबाई क्या थी? युद्ध के मैदान में वीर पुरुषों के समान लड़ी थी।
तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आया था यह संकट विषम अपार। घोड़ा अड़ा, नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक, शत्रु बहुतरे, होने लगे वार पे वार। घायल होकर सिंहनी उस वीर सॉरी घायल होकर गिरी सिंहनी उस वीर, उसे वीर गति पानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो रानी क्या थी? रानी जो थी क्या थी? रानी हिरोज और स्मिथ की सेनाओं से घिर गई थी। फिर भी वह सामने की सेना से को चीरती हुई, मारकाट करती हुई मचाकर सेना के पार पहुँच गई थी। किंतु सामने एक नाला आ गया, है ना? रानी का एक नया घोड़ा था, उसने उसको इतनी ट्रेनिंग नहीं दी गई थी, है ना? वो उस नाले को पार नहीं करने के लिए अड़ गया, मतलब वो नाला पार नहीं कर सकता था, वहीं पर अड़ गया। इतने में पीछे से पीछा करते हुए अंग्रेज के सैनिक आ गए और दोनों ओर से वार पर वार होते चले गए। शेरनी से घायल होकर रानी गिर पड़ी और उसके क्या हो गया, गिर गई और उसने वीर गति को प्राप्त कर लिया, है ना। ये ये कहानी थी, हमने किसके मुँह से सुनी थी? बुंदेलखंड के लोगों के मुँह से सुनी थी कि अंग्रेजों के युद्ध के मैदान, अंग्रेजों से युद्ध के मैदान में रानी कैसी लड़ी थी? वीर पुरुषों के समान लड़ी थी। रानी गई सिधार, चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी। मिला तेज से तेज, तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र के कुल तेईस की थी, है ना। मनुज नहीं अवतारी थी, हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता नारी थी। दिखा गई पथ, सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, है ना। फिर क्या हुआ, तो रानी जब उन अंग्रेजों से घिर कर उनकी वो नीचे गिर गई तो उनका स्वर्गवास हो गया और वह वीर गति को प्राप्त हो गई, है ना। अब उनकी चिता ही उनकी दिव्य सवारी थी, अर्थात उन्हें चिता पर रख दिया गया और उनका तेज आग के तेज में तेज में मिल गया, क्योंकि वह तेज की सच्ची अधिकारी थी, है ना। आ, अभी उनकी अवस्था कुल कितने साल की थी वो, है ना, वो केवल तेईस साल की थी। कितने साल की थी? केवल तेईस साल की ही थी, है ना। जब उनकी मृत्यु हुई तो तेईस साल की थी और तेईस वर्ष में उन्होंने जो वीरता दिखाई उससे लगता था कि वह कोई मनुष्य नहीं बल्कि कोई थी, कोई अवतार का रूप थी, कोई देवी का अवतार थी शायद। वह स्वतंत्रता की देवी बनकर हमें जीवित करने आई थी, मतलब हमें स्वतंत्रता की राह दिखाकर चली गई, जीवित करके आ गई थी, हमें कर दिया था कि हमें स्वतंत्रता प्राप्त करनी है। वह हमें बलिदान का मार्ग दिखा गई, है ना, और जो सीख देनी थी वो देकर चली गई। और बुंदेलखंड के लोगों से हमने, उनके मुँह से हमने कहानी सुनी थी कि जो झांसी की रानी थी अंग्रेजों के साथ युद्ध के मैदान में वीर पुरुषों के समान लड़ी थी।
जाओ रानी याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, यह तेरा बलिदान जावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। होवे चुप इतिहास, लगे सच्चाई को चाहे फांसी, हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद अमिट निशानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, है ना। तो उन्होंने क्या कहा कि अंत में कवित्री कहती हैं कि हे रानी तुम स्वर्ग को जाओ, मगर हम सब कृतज्ञ जो हैं भारतवासी तुम्हारा यह बलिदान याद रखेंगे, तुम्हारा यह बलिदान हम कभी भी क्या नष्ट नहीं होने देंगे, है ना। और आज़ादी के प्रति हम सचेत रहेंगे। इतिहास चाहे कुछ भी कहे और सच्चाई पर क्या सच्चाई का नामो गला घोट दे या नामो निशान मिटा दे, पर अंग्रेजों द्वारा चाहे विजय प्राप्त कर ली जाए या वे झांसी को गोलों से नष्ट करके कर दे, मतलब भारत के नक्शे से उसको मिटा दे, पर भारतवासी यह बलिदान नहीं भूल सकेंगे। हे रानी तू अपना स्मारक स्वयं होगी, अर्थात तुम्हें याद रखने वालों की स्मारक की आवश्यकता नहीं है, तुम स्वयं अपनी स्वयं अपनी कभी ना मिटने वाली निशानी हो, मतलब तुम्हें कोई मिटा नहीं सकता, तुम्हारी जो निशानी तुम्हें स्मारक की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। यह कहानी हमने किसके मुँह से सुनी थी? बुंदेलखंड के लोगों के मुँह से सुनी थी कि अंग्रेज जो झांसी की जो रानी थी युद्ध के मैदान में बड़ी वीरता के साथ लड़ी थी, है ना।
अब हम बच्चों, है ना, ये पाठ यहीं पे होता है, हम इसके प्रश्न उत्तर नहीं करेंगे बल्कि हम लोग इसके भावार्थ करेंगे, है ना। ये मैं आपको होमवर्क में दूंगी भावार्थ, आप इसको होमवर्क में करेंगे। धन्यवाद।